जै माता दी प्रिय धनूराशी 25 मार्च होली पर बनेगा लक्ष्मी योग का सुपसियोग बिखरेंगी खुश्यों का रंग पाएंगे लाब महादेव महापारवती का आश्रिवाद चलिए जानते हैं अगर चैनल पर पहले बार हैं तो चैनल को सस्क्राइब कर लीजी देनिक धनूराशी फल के लिए रोज की तरह शुरुआत करेंगे पंचांग से तो 25 मार्च का दिन होली का दिन है ये सोमबार का दिन महादेव को समर्पित ये दिन मंगल ग्रह और शुकर रहे कि उती से बनेगा लक्षमी राज योग, चंदरमा, कन्याराशी में शंचन करेंगे, लक्षमी योग के साथ वृद्धी योग, दुरूव योग, उत्रा फालगनी नक्षतर जैसे दुरलब योगों का बनना होली के दिन का महत्व आपके लिए बहत खास रहने वाला ह क्योंकि होली के दिन बने रहेने सुभ योगा का फाइदा आपके लिए धूमधाम से होली का परव मनवाएगा, प्रियेजन और दोस्तों को होली की बधाई देंगे, साथ ये आपकी कुंडली में चंदर देव की स्तिती मजबूत होगी और महादेव की कृपा से सब मंगल में बना रहेगा, आइए जानते हैं 25 मार्च के दिन आपको क्या सावधानी बर्थनी चाहिए और आपके लिए किस परकार लखी रहेगा, महादेव का असिरवाद आपके लिए किस परकार बनेगा, देखे किस दिन आज किसी को बड़े अमाउंट में धन उधार बिलुकुल भी किसी को मद देना तिोहार पर नहीं तो आपको वो वापिस मिलने की कोई कारेंटी नहीं है, विधारतियों को परतियों की परिक्षाव में सपलता मिलेगी और उन्हें अपनी परिक्षा की तियारी में लगा रहना चाहिए सामाजी कारियों में आपकी रूचे भी बढ़ेगी धरम करम के कारिये में आगे बढ़ेंगे वैवाही की जीवन बहुत जादा अच्छा रहने वाला है, रोमेंटिक रहने वाला है, इसको और अतदिक रोमेंटिक बनाने के लिए आप अपने कपल्स को गुलाबी कलर लगा सकते हैं दोस्तों, महादेव मागोरी का असिरवाद बनाई रखने के लिए सर्व पर्थम वाह की योग बनी दोस्तों, चलिए जानते हैं आपका स्वास्ति दिन कैसा रहेगा, देखिया आपका स्वास्ति दिन जबरदस्त बना रहेगा, अगर आप बहार की चीज़े को अवोड करेंगे इस दिन, तो आपका स्वास्ति अच्छा बना रहेगा, साथी आप अपने के साथ खुशाली बरहा माहोल क्रियेट करेंगे और खुशियां भी मनाएंगे उसके बाद शाम के समय आप अपने रोज के कारियों में लग जाएंगे और अगले दिन की जो दिनेचरिया है पर ध्यान देंगे आप दोस्तों साथ ही आपका दिन ये काफी अच्छा बना रहेगा धन आगमन भी होगा इस दिन और आप अपने काम भी निपाएंगे और तिहार को भी अच्छे से सालिवरेट करते हैं नजरा रहेए इस दिन आपकी साफधानी यहीं है कि इस दिन आपको भूल कर भी किसे को धार पैसा नहीं देना है और ना ही आपको कहीं दूर अपने घर से जो है होली खेलने के लिए जाना चाहिए दोस्तों अगर आप अपनी घर पर रहेके अपने सगे समंदियों अपनी गली पडोसी के साथ खेलते हैं तो आपके लिए काफी अच्छा रहेगा तो कमेंटर बॉक्स में हर हर महादेव सच्चे बक्त जरूर लिखें और भगवान पर भरोसा रखें